Happy new year to all of you my dear student. एक जनवरी 2021 के इस Current Affairs की वीडियो में आपका स्वागत है। मैं ईश्वर से ही प्रार्थना करूंगा कि इस साल आप सभी के सिलेक्शन हो जाए। और आज किसी का भी मोटिवेशनल कोटेशन नहीं लिया गया है कमेंट बॉक्स से, क्योंकि आज मेरा खुद, अ, मोटिवेट करने का आपको उद्देश्य है। और ये हमेशा जान के रखिएगा कि जो आपका संकल्प है वो किसी और के संकल्प से बहुत ही महत्व रखता है। मतलब कि जिस प्रकार से सभी लोग सोचते हैं कि नए साल से नई शुरुआत करेंगे, ठीक उसी प्रकार से आपने भी कुछ सोच रखा होगा कि जी हाँ, हम भी नए साल से नई शुरुआत करेंगे। तो बिल्कुल आपको करना है, आपको अपने गोल को लिखना है वाइट पेपर पे रेड पेन से, और उसके बाद उसको आप प्रत्येक दिन सुबह उठ कर के एक बार ज़रूर देखें कि मेरे गोल क्या है, मेरे उद्देश्य क्या है, और रात को सोने से पहले उसको आप देखें कि क्या मैंने अपने गोल को प्राप्त करने के लिए थोड़ी सी भी मेहनत आज की है। अगर हाँ तो बढ़िया है, कल और करेंगे, अगर ना तो क्यों नहीं किए, कल फिर कोशिश करेंगे कि वो गोल को अचीव करें जो आज छूट गया और आगे भी बढ़ें। तो कुछ इस प्रकार से आप छोटे-छोटे स्टेप उठा करके, छोटे-छोटे अपने लाइफ में चेंजेस ला करके अपने जीवन को सफल बना सकते हैं। डियर स्टूडेंट, आपकी ज़िंदगी आपके हाथ में है, आप खूब एंजॉय कीजिए, खूब एंजॉय कीजिए। लाइफ एक ही बार मिलता है, जो करना है आपको वो करिए। साथ ही साथ समय के लिए समय निकालिए, यानी पढ़ाई के लिए थोड़ा सा आपको वक्त देना पड़ेगा। अगर आप कंसिस्टेंसी दिखाते हैं, डेडिकेशन दिखाते हैं, तो आपकी लाइफ बिल्कुल बढ़िया होने वाली है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप एंजॉय मत करिए, आप फुल एंजॉय करिए, लेकिन थोड़ा सा आप एजुकेशन पे भी ज़रूर ध्यान दें। आइए देखते हैं आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है Current Affairs का। यहाँ पर है कि मुकेश अंबानी को पीछे छोड़कर निम्न में से कौन एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं? ऑप्शन नंबर ए होगा झोंग शान शान। अब देखिए, मुकेश अंबानी को पछाड़कर चीन के वाटर किंग कहे जाने वाले कारोबारी झोंग शांग शान एशिया के सबसे अमीर आदमी बन गए हैं। उनकी नेट वर्थ इस साल सत्तर दशमलव नौ अरब डॉलर से बढ़कर के सतहत्तर दशमलव आठ अरब डॉलर हो चुकी है। और जो ये शान शान हैं, ये बोतल बंद पानी और कोरोना का टीका बनाने जैसे बिजनेस से ये जुड़े हुए हैं। तो एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है फिलहाल में? तो वह है झोंग शान शान। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है कि कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने हाल ही में इसरो के चेयरमैन के सिवन को के कार्यकाल को कितने वर्ष तक बढ़ा दिया है? ऑप्शन नंबर ए से हो जाएगा एक वर्ष तक।
यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आपको नहीं पता था कि इसरो के चेयरमैन कौन है तो वो जान लीजिए कि के सिवान है। और चूंकि अब इनका एक साल तक कार्यकाल बढ़ गया है तो आपके आने वाले एक साल तक के जितने एग्जाम हैं उसमें अगर पूछेगा कि इसरो के वर्तमान चेयरमैन कौन है तो आप बताएंगे के सिवान है। उम्मीद है कि आपको याद रहा होगा, नहीं रहा होगा तो इसको लिखेंगे। चूँकि आपको पता है कि इसरो के जो चेयरमैन के सिवान है, इनका जो कार्यकाल है वो 14 जनवरी 2021 को समाप्त होने वाला था, लेकिन अब ये एक साल बढ़ा दिया गया तो 14 जनवरी 2022 को अब ये इनका कार्यकाल समाप्त होगा। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर, यहाँ पर कह रहा है डियर स्टूडेंट कि निम्न में से कौन सी टीम ऑस्ट्रेलिया को पछाड़कर आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में प्रथम स्थान पर पहुंच गई है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड ने ऑस्ट्रेलिया को पछाड़कर आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में प्रथम स्थान पर पहुंच गई है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ डियर स्टूडेंट। यहाँ पर केंद्र सरकार ने अफस्पा के तहत किस राज्य को अगले छह महीने के लिए अशांत क्षेत्र घोषित कर दिया है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा नागालैंड। नागालैंड के क्षेत्र को अशांत क्षेत्र घोषित कर दिया गया है, यानी कि यहाँ पर जो ह्यूमन है उनके अंदर वहाँ पर अशांति, अशांति का वहाँ पर माहौल बना हुआ है, इसलिए उसको अफस्पा के तहत अशांत क्षेत्र घोषित कर दिया गया है। क्योंकि ये पहले भी यानी कि एक जुलाई को भी ये चीज़ किया गया था और फिर से पुनः इसको अगले छः महीने के लिए अशांत क्षेत्र घोषित कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं डियर स्टूडेंट। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यहाँ पर आप इस क्वेश्चन को भी लिखेंगे यहाँ पर, ठीक है। देखिए कह रहा है कि के, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस मिसाइल प्रणाली के निर्यात को 30 दिसंबर 2020 को मंजूरी प्रदान कर दी? तो यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आकाश मिसाइल। यही सही ऑप्शन भी है, ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए गौरतलब है कि आकाश मिसाइल को साल 2014 में, थोड़ा सा आप समझ लीजिए एयरफोर्स की तैयारी करते हैं ना, साल 2014 में ये भारतीय वायुसेना यानी कि इंडियन एयरफोर्स में इसको शामिल किया गया था और साल 2015 में भारतीय सेना में शामिल किया गया था, मतलब आर्मी में भी ये आ चुका था, तो तब ये शामिल किया गया। मिसाइल सिस्टम को खरीदने के लिए दक्षिण पूर्व एशिया और अफ्रीका के लगभग 9 देशों ने इसको खरीदने की रुचि दिखाई है। तो देखिए होता ये है ना कि खरीदने का मतलब ये नहीं है कि आ, इसको मतलब ऐसे ही बेच दिया जा रहा है, नहीं। देखिए होता क्या है ना कि जैसे ये मान लीजिए कि आकाश मिसाइल है तो ये पूर्णतः जो है कि स्वदेशी है, समझ रहे हैं ना। स्वदेशी का मतलब अपने देश में पूर्णतः ये सिस्टम जो है कि बना हुआ है, एक बड़ी अचीवमेंट है अपने देश की तरफ से। तो ये 14-15 में अपने देश में ये आ चुका था, मतलब बन के ये तैयार हो चुका था, पूर्णतः स्वदेशी है। तो होता क्या है ना कि जब किसी देश के पास जैसे कोई मिसाइल होता है, ठीक है, तो जब उस देश के पास इस मिसाइल से बढ़िया मिसाइल अगर तैयार कर लेता है वो देश, तो जो पुराना वाला रहता है ना उसको बेच देता है अपने पड़ोसी देशों के साथ। तो इससे कोई घाटा नहीं होता है। इससे क्या होता है कि देखिए मिसाइल बनाने में बहुत ज़्यादा पैसे लगते हैं, समय लगता है, तो जब इस टेक्नोलॉजी को अगले देश के लिए बेचा जाता है तो उसके कुछ पैसे मिलते हैं, तो वो पैसा जो फिर अगली टेक्नोलॉजी बन रही होती है उसमें काम आता है। और ये कोई भी देश तभी अपने मिसाइल्स को बेचता है जब उसके पास उससे बेहतर मिसाइल हो जाती है। अब ये थोड़े नहीं कि ये पाकिस्तान को दे करके हम लोग उससे लड़ेंगे और हारेंगे, ऐसा नहीं है। अगर हम लोग इसको पाकिस्तान को बेचेंगे या किसी और एशिया के जो, जो नौ देशों ने इसमें रुचि दिखाई है जैसे, तो अगर उन देशों को देंगे हम तो वो तो ये ले लेंगे, लेकिन मेरे पास जो है कि उनसे बढ़िया होगा, है ना, तो उनको देने से मुझे कुछ घाटा नहीं है, मुझे फ़ायदा ये, वो मुझे कुछ नुकसान नहीं उससे पहुंचा सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए इस चीज़ को बेचा जाता है। आपने भी सुना होगा कि रूस से हमने ये ये मिसाइल्स खरीदे हैं, अमेरिका से हमने ये ये हेलीकॉप्टर्स खरीदे हैं, इस प्रकार की चीज़ें तो वो लोग देते हैं, लेकिन उनके पास उससे बेहतर हो जाता है तब वो देते हैं। इस चीज़ को आप समझ रखिएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतने इंपॉर्टेंट के current affair question dear student, और उम्मीद करेंगे कि ये साल आपका बहुत ही बेहतरीन बीते। और एक बार आप भी जय हिंद हाउस द जोश का नारा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लगाइएगा, ताकि आप जोश जुनून के साथ अपना दिनचर्या शुरू करें। और डेफिनेटली यार आपको मेहनत करनी चाहिए। अगर देखिए आप मेहनत नहीं करते तो अंदर से आपको खुशी नहीं मिल सकती, नहीं मिल सकती, नहीं मिल सकती, नहीं मिल सकती। तो मेहनत करना है, इंटरनल खुशी लेना है। जब अंदर से खुशी बाहर आती है ना तो चेहरा खिला खिला दिखता है, है ना। अगर आप इंस्टाग्राम चलाते हैं तो the Sudheer Pandey search करके आप सर्च करके वहां पर हमसे जुड़ सकते हैं। अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मिलेंगे फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।